सरे स्क्राइड एंचा साहिए मनुष्मृति को पागलों का ग्रंत है मनुस्मृति को लिखने वाले व्यक्ति का नाम था महारिशी मनु, वो दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ अगर कोई था तो महारिशी मनु था, वो कहता था कि जो प्रत्वी है वो चप्टी है, लिखा वा उसमे, मैंने पढ़ी है, और अगर आपको पढ़नी है तो मनुस पपीबाईस सर्फ, समाल कर्य कीए, जिस दिन मकडम आ जाएगा सूपरेम कोर्ड में मेरे खिलाब में उसी गुले क्या हूंगा, कुल लोग भटकी, तो वो चैर आ है कि प्रत्वी चप्टी होते, अब आम सो को प्रत्वी चप्टी है आए, है लिग कि प्रत्वी चप्टी लगाते हैं और अपनी कीली पर भी घूंगती है तो वहां पर 24 गंटे में दिन और रात हो जाते हैं और जब सुरज के पुरा चक्टर लगाती है तो 305 तो पूरा साल हो जाता है लेकिन इनके हाँ सीन क्या है कि जो प्रत्वी है वो एक बिजार था हमार के सांड सांड के तो ऐसी बेव भुदा बेव कूफी वाली बचकाना हरकते उसमें लिखी है और एक बात और बताओंगा क्यों पागल मैंने कहा उसे है वो ये कह रहा है कि मनुष्य की उत्पत्ती कैसे हो मनुष्य की उत्पत्ती अगर मतलब साइंटिफिक दिर्ष्टी कौन से देगा मैं क कैसे उत्पत्ती पानी से होई एक गिलास पानी को आप एक हफ़ते तक रख दो उसके अपना प्याने को परकार के जीव पैदा हो जाएंगे खुद बताया है विज्ञान कहता है कि सबसे पहले एक कोशे जीव पैदा हुए फिर बहु कोशे जीव पैदा हुए फिर बहु कोशे जीव पैदा हुए एक कोशे कौन से थे पैरामीश्यम यूगलीना अमीबा ये एक कोशे जीव हुआ करते थे फिर जो है बहु कोशे यह तरह है देरे देरे पहले वनस्पत्य आय थी फिर जीवाने लगी। लेकिन उध्पत्य पानी से हुई है। लेकिन वह क्या कह रहा है उसने कहा एक दिव्यपुरुश है। पहली बाद तो यहीं खतम हो गई। दिव्यपुरुश के ले नर्व नहीं कर सकती है। नर्व नहीं करता, तो वो करता दिव्य पुरुष है, दिव्य पुरुष के लिए कहा रहा है, ब्रह्मने मुखमासीद, तो जो दिव्य पुरुष है, उसके मुँ में से ब्रह्मने निकला, तो अब आप ये बताओ, मुँ में से बच्चे पैदा होते होंगे, मुँ में से न पेरों से शुद्रे अजायते اभा सब्सोड़ कर लोह तैसे इस लिए न हो परकृति कर दूकर इस लिए मैंाइट्राखर पाःता ने मदल दिया पहला सिस्टम बच्चे मादा पैदा नहीं करेगे बच्चे नर पैदा करेगा और फिर एक जागे से नहीं वो चार चार जागे से करेगा मुमे से भी करेगा, हाथों से भी करेगा, पेट से भी करेगा और पैरों से भी करेगा तो इसलिए मनुस्मर्टी नाम का जो गरंथ है यह मूर्खों की परिकल्पना है और यगीन जानिए अगर मैं एक-एक से लोग बताना शुरू कर तो पता चलेगा या यह एक प्याज की भाती है परत दरपरत पलटते जाओगे और उसमें से बदभू आएगी और आखों से आ अंतिम पल्प में भी अगर आप यह कहो ने सबसे पहले किसे जलाओगे तो मैं कहो मनुस्मर्दी जलाओगे